नमश्कारों जिनिशा दिक्षित इंडिया न्यूज मा अपनू स्वागत करूछू तो नजर करी अत्याना खास समाचारों पर भारतीय जनता पार्टीय ने तेनी विचार धाराने समर्थन आपरार रास्ट्रियस वयम सेवक संग 2023 नी विधान सभानी चूटणी माटे संगठनने सुबावस्तित करवानी प्रक्रिया शरू करे दिशे पार्टी गुर्वारे तेरन राज्जोबा चूटणी ने ध्यानमा राखी ने चार महासचीवों माटे नवापद नी जहरात करी शे तेरे तेबा पूर्वत्तर राज्जोबा प्रादेसीक संगठन महासचीव नी जवाबदारी संभाडी रहेला अजय जामवालने मध्य प्रदेश ने 36 गड़ना प्रदेश संगठन महासचीव तरीके नी उप्ती करवा मावी चे बनने राज्जो माँ पार्टी ब्याज़ोद रेविस नी विधान सभा चुटणी पहला तेने केडर ने मजबूत करवा माटे सकत महनत करी रही चे चेली विधान सभा चुटणी माँ पार्टी नी हार बाद खास करी रे 36 गड़ माँ भाज़क कॉंग्रेस सरकार ने घेरवानों प्रयास करी रही चे तेना गैर साशन ना आरोपो सामे जुम्मे शरू करी रही चे पार्टी ने विधान सभा सरकार सामे आ विश्वास नी दर खास्त दाखल करी चे कि जे मा सरकानी अस्तिरता दर्शावा पुर्वार तरीके टी एस्ये देवना राजी नामा ने टाक्वा माँ आवे चे चत्तिसगड के अभी नेटना एक मंत्री ये मुख्यमंत्री भुपेश बागेल पर गंभी रारोपो लगावया चे राज्ये मा बेफाम ब्रस्टा चाली रहयो चे लोको परिवर्तनी राजोई रहया चे आवसावै भाजपे पड़कार जनक संजोगों मा संगठन चलावानों अनुभव धरावती वैक्तियों ने मोकली चे पार्टी ने जामवाल मा विश्वास चे जेमने नौर्थ इस्ट विस्तार मा पार्टी नी अंदरना मत भेदों ने दूर करवा मा महत्वनी भूमी का भजवी हती त्यारे संगठन ने पड़ मजबूत बनावी हतो एक अधीकारी जनावी हतो के मध्यप्रदेश उने छत्तसगर बनने राजों ना पार्टी एकमों मा जगडा चाली रहा चे और बदलाव ने नवा चेहरा वो मूर्मा जे आवे तेवा मूर्मा लागी रहा चे कि जेना कार जरीते अपने साव जानिये छे कि राष्ट्र पती रामनात कोविंद जे छे तेमनों आजे कारिकार पूण थायो चने साथे जे चे आजे साथ वागे तेवो देश ने संबोधित करवाना हाता न्या संबोधर्मा ते देश ने कहवाना हाता आज जे छे जोडने में सक्रिय हमारे सामाजिक कारिकरता भारतिय समाज में आध्यात्मिक प्रवाह को बनाए रखने वाले सभी पंथों के आचार वा गुरुजन आप सभी ने मुझे अपने कर्तब्यों का निर्वेहन करने में भरपूर सहयोग दिया है संग्छेप में कहूं तो समाज के सभी वर्गों का मुझे पूरा सहयोग, समर्थन वा आशीरवाद मिला है मेरे मनों मस्तिस्क में वे सभी छण विसेश रूप से अंकित रहेंगे जब मेरी मुलाकात अपनी सेनाओं, अर्द सैनिक वलों तता पुलिस के बहादुर जवानों से होती थी उन सभी में देश प्रेम की अदभुद भावना देखने को मिलती है अपनी विदेश यात्राओं के दोरान, जब भी प्रवासी भारतियों के साथ मेरा मिलना हुगा हर बार मुझे मातर भूमी के प्रती, उनके गहरे प्यार और अपने पन का एहसास हुगा देश के सरवोच नागरिक पुरसकार समारों के दोरान, मुझे अनेक असाधरन प्रतिभाओं से मिलने का अवसर मिला वे सभी पूरी लगन, अटूट समर्पन और द्रड निस्ठा के साथ एक बेहतर भारत के निर्मान में सक्री है इस प्रकार अनेक देशवासियों से मिलने के बाद मेरा या विश्वास और भी द्रड हुआ कि हमारे निस्ठावान नागरिक ही बास्तविक रास्ट निर्माता है और वे सभी भारत को बेहतर बनाने के लिए प्रियास रथ है ऐसे सभी निस्ठावान देशवासियों के हाथों में हमारे महान देश का भविस सुरक्षित है प्यारे देशवासियों अपने इन अनभवों से गुजरते हुए अक्सर मुझे अपना बच्पन भी याद आता रहा है कि किस तरह महतपूर्ण आयतिहास से घटनाए हमारे व्यक्तिकत जीवन को प्रभावित करती रही जब अपने छोटे से गाउं में एक साधरन बालक के नजरिये से मैं जीवन को समझने की कोशिस कर रहा था तब देश को आजादी हासिल किये हुए कुछ ही साल हुए थे देश के पुनर निर्मान के लिए लोगों में एक नया जोस दिखाई देता था उनकी आखों में नए सपने थे मेरे दिलों दिमाग में भी एक दुंदली सी कलपना उबर रही थी कि एक दिन शायद मैं भी अपने देश के निर्मान में भागीदारी कर सकूँगा कच्छे घर में गुजर बसर करने वाले एक परिवार के मेरे जैसे साधारन वालक के लिए हमारे गणतंत्र के सरवोच संभाईधानिक पद के बारे में कोई भी जानकारी होना कलपना से परे था लेकिन यह भारत के लोकतंत्र की ताकत है कि इसमें हर नागरिक के लिए ऐसे रास्ते खुले हैं जिन पर चल कर वह देश की नियती को समारने में अपनी महतपूर्ण भूम का निभा सकता है कानपूर देहार जिले के परोख गाउं के आतिसाधारन परिवार में पला बढ़ा वह रामनात कोविन आज आप सभी देशवासियों को सम्भूधित कर रहा है इसके लिए मैं अपने देश की जीवन्त लोकतांत्रिक विवस्था की शक्ति को सत्सत नमन करता हूँ चुकि मैंने अपने गाउं का उले किया है प्राम्त विगतों उसार जो ये तो बैठक मा राज्यों ना कामकाज पर वाच्चित थाई छे साधेश कहवाई रायूचे के रहिवारे जेचे दिल्ली मा मुख्य मंत्रियों नी जे बैठक आजे योजाई हती तेमा सरकार ना छेला आठ वरश दर्मियान करवा मा आवेला कामों ने जनता सामे रजुकरवानी रण नीती तैयार करवा मा आवी छे के दिनी साधे आगामी अमुपर्जमा राज्यों मा थनारी विधान सभा चूटनी आने बेजार चौवसनी लोग सभा चूटनी ने लईने रण नीती तैयार करवा मा आटे वाच्चित करवा मा आवे दी उपन जन्वा मड़ी हो छे के पार्टी ने मजबूत करवा ने मोर्चा स्तर पर कमिटी बनावा मा आटे नी पन मंजूरी आपवा मा आवी छे रख्षा मंत्री राजनाची एक दीवश्य जम्मू प्रवाशे पहुंचे हाता त्या तेमने कारगिलना शौरिय वीरो निश्रद्धान जन्वा मा आटे ने में पोताना संभूधन मा राजनाची एक दीवश्य जम्मू प्रवा मा आटे भारती ये सेना आनी सुरक्षा दड़ोई जे बलीदान आपिया छे तेमनी चर्चा करिये तेकली ओची छे साथे जे बलीदानियोंना माता पिताने पर हो शीष जुकावी ने नमन करूछू कि जे मिने आवा बहाद्दूरोंने जन्मा आप्या छे राजनाची एक आज़ादी बाद भारतने पांच युद्ध लड़वा पड़े हाता साथे जे जे चेलू युद्ध जे थिऊ तो य ओगणिस्ट नवाणूमा कार्गिल युद्ध थिऊ तो कि जे मा जे चे कार्गिल युद्ध मा घणा सुरक्षा दड़ो अने सैनिको जे चे तेमा पोतान बलीदान नोंधाव्यू हतू चोटा उदैपूर जुलाना घोजा गाम मा चोटा उदैपूर ना जे भाजब प्रमुक रश्मी कांत वसावाय दारूना नशामा आरोग्य राज्य मंत्री निमिशा सुथार नी चार वार पीट थब थबावी ने अशोबनिय वर्तन कर्यू हतू जाहर मा लथडिया खाता जोवा मडिया हता महिला मंत्री साथ अशोबनिय वर्तन ना मुद्दे छेक प्रदेश कक्षाए जेचा मुद्दो पहुचियो छे बिन सत्तावार शुत्रो प्रमाणे आरोग्य राज्य मंत्री निमिशा सुतारे प्रदेश प्रमुक्षियार पाटिल समक्षा मुद्दाने रजुवात करी छे रश्मिकांत वसावाने वर्तन सामे पोतानो वांधा उठावे उछे भारतना राष्टपती तरीके द्रौपदी मुर्मने जे प्रतमा दिवाशी महिला तरीके चुटा आया छे जे दिया प्रशंग ने बधावी लेवं माटे छोटा उदापुर जुल्ला ना जोजा गाम्मा कारिक्रम योजाए होतो जे में छोटा उदापुर जुल्ला प्रभारियने आरोग्य राज्य मंत्री निमिशा शुतार उपस्तित रहाता उप्रांत जुल्ला भाजप प्रमुग रश्मीकांत वशावास सहीत अने कागेवानों प्रशंगे हाजर रहाता साथे जा कारिक्रम नुएक वीडियो पड वाईरल थाई रहो छे समगर गुजरात मा वर्शादी वातावरण छे त्यारे कुद्रतेपन पोतानों सौंदर ये रूप बतावियो छे मिलोणामा आवेला सुन्सर नो धोध जीवन थायो छे आ धोध मा मात्र वर्शादी माहोल मा निकडे छे त्यारे आसेजन मा प्रथम वकत सुन्सर खाते नो धोध जीवन बनियो छे त्यारे भिलोडा पथक मा पड़ेला वर्शाद ने लईने धोध शरू थायो छे अने दोध शरू थाता नयन रम्यों नजारा जो अमडिया हाता साथे जो लोको त्या पावी पहुंच्या छे लोको चै छे दोध शरू थाता दरवर्ष लोको मोटी संख्यामा परिवार शाते त्या आनन मानवा माटे ते स्थर्ड पर उपस्तिद रहता होई छे अग्यारस्ति कावडा यात्रानी शरूआ थाई चुकी छे त्यारे वडोद्राना सौथी 125 जेटा युवानो यात्रा धाम चादोत खाते वहली सवारे आवी पहुच्चो आता नर्मदामा स्नान करी नर्मदा जीने श्रीफण अर्पन करी ने जल लईने कावडा यात्रानो पकपाला शुभारम करे होगा तो साथे जबंबं बोले हरहर महादेवना नाद साथे यात्रा निकडी हती महत्वनी वात करिये तो छला 11 वरस थी कावडा यात्रानो आउजन करवा मावी रहुचे बेवरस कोरोना ना कारने यात्राने बंद राखवा मावी तिया वर्षे 13 मा वर्ष मा जेछे मंगल प्रवेश्थायों चे के सौथी 125 जटला युवानो कावडा लेने चादोत्ती वडोद्रा खाते आवेला हरनी मोर्ट नाथ महादेव मंदीर पहुचे आदब तेरसना दिवश महादेव पर नर्मदा जड थी अभिशेक कर्वा मावी तिया वर्षे कावड यात्रा दर्म्यान जेछे युवानो द्वारत्रान दिवस्तुदी उपवास राखवा मावी तेमज रस्ता पर तेवो माटे दर एक जग्या है के सुन्दर फराडी नाश्तो तेमज जमब रहां वावस्ता पंडराक्वा माव वम जेव? यह कावड यात्रा का आयोजन वैसे पिछले 11 साल से और वैसे 13 साल से दो साल कोवीड की वज़े से कावड यात्रा नहीं निकल सेगी लेकिन पिछले 13 साल से आप कह सकते हो कि यह कावड यात्रा चानोज से मोटनात मादेव मंदिर हरनी नर्मदा मिया का त्रिवेनी संगम का जल सभी भगत और मोश्ली उत्तर भारती ये भगत है यहां से पैदल चलके और बड़ोदा 65 किलोमीटर उपवास के साथ इस कावड यातरा को संपन करते हैं शक्ति पी टंबाजी खाते जेछे काड़ो वादळा जेछे घेराए हात्ता त्यारे आगाही ना पगले भैली सवार्थी जे शक्ति पी टंबाजी मा धीमी धा रे वर्षाद पड़वा नोजेछे शरू थायो तो भारत यती भारे वर्शादनी आगाही करवा मा आवी छे वर्शाद आओता धरती पुत्रों राजी थाया चे दाता तालूँको जी छे खेती धराओतो तालूको छे त्यारे मेग महरता खेडूतों मा खुशी जुवा माडी हती आणन जिल्ला मा भारे वर्षाद नी आगाही तेमज आगामी समय मा आवनार दशामा ने गणेश विसर्जन साथे ताजय विसर्जन परवने लईने फाइल ब्रिगेड द्वारा आणन दी शेहर ना गोया तड़ाव मा बोट ना इंजिन नी आने साधनों नी चकाश नी करव मा आवी हती आगामी समय मा जो भारे वर्षाद आवे अथवा तो जिल्ला मा थी पसार थती नदियो मा पूर आवानी घटना बने दो आवा समय बचाव कामगीरी सत्वारे करी सकाए तेमज गणेश जेचे उत्सव दशामा वरत अने ताज्या विसर्जन मा पन तड़ाव म मा बोट ना उप्योग मी जरूर पड़ी शके चे के जिने लईने इंचार्ज फायर ओफिसर नरेंद्रपंडिया द्वारा आनंद शहर मा गोया तड़ाव मा बोट तेमज एंजिय ने चकाश नी करवा मा आवी हती उत्तर गुजराथ साइत बनासकाठा जिल्ला मा हवामान विभार द्वारा आगामी अच्छे अवस जुलाई सुदी अती भारे वर्षवाद नी आगाही करवा मा आवी शे साधेज रविवान नी सवार्थी जमिरगड तालुका मा धिमिधारे वर्षवाद नू आगबन थता वाता वरण मठंडक प्रश्रियती अथा वस्तार ना 14 जेटला गामोना लोकोंने भैता पाणीमन नौ उतर्वा माटे अपेल करवा मा आवी शे दांग जिल्लामा साथी वदू वधाई मा पौणा बेंच वर्षाद खाब क्यों शे त्यारे चोमासामा डांग नी सुन्दर ता सोडे कला एकिली उठीशे जर्मर वरस्ता वर्षाद वच्चे निकडेला कुद्रती सौंदर यना दर्शन माटे मोटी संख्यामा प्रवाश्यों ही चोमासानी सीजन मा उंटी पड़े हाता त्यारे वधू वर्षाद थी अंबीका नदीजना जर्स्तरमा वधारो थायो चे के जिनाकाने जिल्लान त दर्वामा आविया चे साथे ज भारे वर्षाद दी तरंड जेटला लो लेवल कौजे फानी मा गर्ग थाया चे मारगो बंद थाता लोको द्वारा वैकल पिक मार्ग माठे अपील करवामा आवी रही चे डांग जुल्लानी सरत सुधीनी केच मेंट एरिया ने घमरोडी नाकता ब्याजवार बाविस्ना भाया नक महापूर डांग जुल्लाना इतिहास मा जेचे त्यार थी मेग तांडव डांग मा घणा लोकों ने पूर्थी असर ग्रस थाया चे केच लाक लोकों ने तो पोता नो जीव गुमावानो वारो आवी होतो तो पाणी लोकों ना घर मा घुसी जता घर वकरी ने नुक्षाट बहुचिऊ छे त्यार्या डाग काली बेल पथक मा पूर्ग्रस्त पातड़ी अने पाठमार गामन जरूरियात मंद लोकों ने जरूरियात चीज वस्तुवनो वित्रण करवा मा आवी होतो यूमन अलाइंस चैरिटेबल ट्रस्ट ने टीम औने अननता मित्रो साथे पूर्ग्रस्त लोकों ने अनाज भासरन कपड़ा तेमज चादर और धवड़ानों वित्रण करवा मा आवी होतो भारे वर्शाद ने कारणे हजुपण घणा लोकों मदद थी वन्चित रहा चे क जेओने मदद करवा माटे शक्यों होय तेटले कीटों अने तेमज खूबज वधार असर ग्रस्त विस्तारों मा तेओने पहुची वड़वा माटे टीमों तैनाद करवा मा आवी छे पालनपूर मा रहिवारे वहली सवार्थीज मेग राजवाय धमाके दार अंत्री करता ठेर ठेर वर्शाद पाणी भराया हाता बनास काठा मा भारे वर्षाद अन्याती भारे वर्षाद निया आगाही ना पगले जिल्ला मा सार्वत्रीक वर्षाद थायोचे कि जे मा पालनपूर शहर मा भैली सावार्थी जे वर्षाद थाता नीचान वड़ा वस्तारों मा पाणी भराया आता तेमच गायतरी मंदीर नजीक हाईवे पर पाणी भराई जता वहां चालकोंने भारे हाला कीनो सामनों करवो पड़े होतो गुजरात मा फरी एक वार वर्शाद में आगाही करवा मा आवीचे तेरे अमदावाद मा सांजे धोदमार वर्शाद वरश्वानों शरू थायू हातो हाड केश्वर भारे वर्शाद ने पगले आखो वस्तार बेट मा फेरवायू है तेवू लागी रही हातो आउपरांद राज्य मा ठेक ठेक आने वर्शाद वरश्वर चे गुजरात मा फरी एक वार दोदमार वर्शादी माहुल सर्जवाने पगले हावामान विभाग द्वारा संकेतो अपवा मा आवया चे शहरना प्रिलाद नगर मकरबा वेजलपूर बोटक देव हाडकेश्वर इसनपूर अने अंबावाडी जेवा वस्तारों मा अतीती भारे वर्शाद जेछे तेने पढ़वानी शक्यतावु व्यक्त करवा मावी चे साथे त्रण दिवस दर्म्यान जेछे अमदवाद अने उत्तर गुजरात ना विविद विस्तारों मा अती भारे वर्शाद पढ़वानी हवा मान विभाग वर आगाही चेमा पाटन महेशाना बनासकाठा जिल्लामा अती भारे वर्शाद ने पगलेना लईने जेछे साथे घुमस भर्यू वातावरन अने तेमा पंड सुस्वाटा मारती ठंडी लहर नानुभा मातर ने मातर वे हिल स्टेशन माउंट आबू माज थाई शके चे तेरे त्या परिया टको लाखोरी संख्या मात तेहां पहुचियाचे साथेज अहला तग वातावरन अने नैयन रम्य द्रश्च्यत यह जोवा मडू रहा छे माहल वच्चे सॉंदर याने चार चान लागी जता हवा थी डुंगरोंने स्पर्श करता वादरोंने खड़खड भैता जड़ना उनी वच्चे सहलाणियों मोटी संख्या मा उपस्तित रहा हाता आजादीना अमुरुत महसव अंतरगत भारतीय रेल विद्वारा आजादीनी रेल गाडियन स्टेशन उजमनी करवा भी हते किते अंतरगत आनन तालुकान अडासा रोड स्टेशन खाते उजमनी नो समापन कारिक्रम यो जायो हतो आजादी की रेल गाडियन स्टेशन कारिक्रम अंतरगत अडासा रेल वे स्टेशन ने संगारवा मा आवियो हतो अड़ासा रेलवे स्टेशन खाते आजादीनी लड़त दर्मियान भारत छोड़ो चलवणना प्रचार माटे निकड़ेला स्वात अंत्रिय वीरो औने अंग्रेजो पोलिस फाइरिंग करता कि जमा पांच युवा को शहित थाया आता तेमने श्रदान जली अरपेट करवा मा आवियती अजिसर जो आज का करेकरम हुआ यह क्या आएउजन था देश बर में मनाया जा रहा है आजादी के अम्रत मौसव के तर्थ आजादी की रेल गाड़ी और इस्टेशन थीम पर देश बर के 55 इस्टेशनों पर यह आज आज विशेष करेकरम का आउजन किया रहा है इसमें बेश्चिम रेले में वरोदर मंदल के अडास रोड इस्टेशन का बना है व्याजियत 122-143 तर्थ सेनानी का फिरंगी द्वारा दवारी की दौररा फिरंगला गया था कि शहीद में एक शहीद स्वार्ग निया पना है इसके लिए आज के करेंगव में शांदावार ठाप और जो याज की स्वकतरदा शेनानी है उसे मुख्यति जी की रूप नमने अमन्फित किया है और इस कारेकरम का आज हम समावाद के पीछा जाओ नहीं तेड़ा पड़े ज प्रोग्राम था हमारा 17 जुलाई से 23 जुलाई तक है आज इसका समापन समारो था जिसमें यह अडास रेल्यों इस्टेशन पर पांच सुत्रम तरह सिन्याने जो अपनी जान जी थी भारत छोड़वान नोलन के तैट उसके उप्लक्ष में यह मनाय गया है आज क्या क्या का पूरे हफ्ते बन में हमने नुकर नाटक बच्चों की चित्रगला पतियों की था और जैसे यहां पी पृतियों की था है कि हमने फ्रक्षार उपन का प्रोग्राम तक है और सहीं इस मारक पर हमने कुछ पांच जिलेते हैं तो नो पर सुतम्ष गुजरातना विवित जुला पशुधन मा व्यापक प्रमाण मा लंपी वायरस नो जेचे ते फैलाई रहा हो छे तेरे बनासकाडाना पशुओमा रोग न जे फैलाई चे तेना माटे चैर्मेन शंकर चोधरी ना मारक दर्शन हेटर बनासडेरी ये संबेदन शील अभिगम दर्शावी जिल्लानी पशुपालन विभाग न अधिकारोंने सरकार न पशुपालन नियमक नायाब पशुपालन नियमक जेवाच जेव साथे बैठी ने जेचे बैठक करवा मावी हती ने लंपी वायरस नामना रोग साथे केवरी ते लड़ी शकाए अनने कई रीते तेनो जेचे उपद्रव वदेचे तेना उपर चर्चा करवा मावी हती।